हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Jindal Poly Investment And Finance Company Limited के डीलिस्टिंग के न्यूज़ के बारे में बताने वाला हूं। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। Jindal Poly Investment And Finance Company Limited ने 7 दिसंबर को ही अपनी वॉलेंट्री डीलिस्टिंग की अनाउंसमेंट कर दी है। इस डीलिस्टिंग प्रोसीजर में ऋषि ट्रेडिंग कंपनी, जो प्रमोटर ग्रुप की ही कंपनी है, वो प्रमोटर के साथ मिलकर पब्लिक शेयर होल्डर्स के शेयर को एक्वायर करेगी, मतलब ये एक्वायरर है। इस डीलिस्टिंग से related due diligence report Messrs D M K associate, जो एक peer review company secretary firm है, उसे सबमिट कर दिया है। और इस ड्यू डिलिजेंस रिपोर्ट को ध्यान में रखते हुए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इस प्रपोजल को अप्रूव करते हुए इसे शेयर होल्डर्स के अप्रूवल के लिए रेकमेंड भी कर दिया है। ऐसे शेयर होल्डर जो 17 दिसंबर 2021 को इस कंपनी के शेयर्स को फिजिकल या डीमटेरियलाइज फॉर्म में होल्ड करते हैं, उनकी अप्रूवल के लिए पोस्टल बैलेट की नोटिस दे दी जाएगी। इस डिलिस्टिंग के लिए जो फ्लोर प्राइस डिसाइड हुआ है वो rupees two fifty two point three six पर इक्विटी शेयर है। एक्वायरर ने ये कहा है कि वो up to two fifty three rupees indicative price, मतलब वो दो सौ तिरपन से ज़्यादा के इंडिकेटिव प्राइस को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। इस कंपनी का करंट प्राइस 358.55 रुपीज़ है और जो फ्लोर प्राइस है वो 252 रुपीज़ है। तो इस तरह से देखें तो इसका जो फ्लोर प्राइस है आज के करंट मार्केट प्राइस से 30% नीचे है। तो ये थी इस कंपनी के डीलिस्टिंग से रिलेटेड न्यूज़। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आप इसे लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। धन्यवाद।